हलो तो वेलकम टेक्निकल इसरा यूटूब चैनल दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि अगर आपके पूरे चैनल पे येलो डॉलर आ जाता है यानि कि चैनल की पूरी वीडियो पे येलो डॉलर आ जाता है तो मैं इसके लिए सोलुशन लेकर आओंगा कुछ बाते लेकर आओंगा कुछ बताऊंगा आपको कि कि किस तरह से आता है कैसे हमें बचना चाहिए अगर ये एक बार आ जाता है क्या इसका सोलुशन मिलेगा यह नहीं तो मैंने बदा जून के बाद मैं इस वीडियो को लेकर आऊंगा तो ओर मेयंब का Channel है दोनों Channel पे जो इशू है वह आया येलो Ramen का एक वीडियो पे नहीं दो पे नहीं पूरी वीडियो चैन की वीडियो tant Inc QN'd के channel पे चैन के channel पे 60 वीडियो है पूरे के पुरे चैनल पे yellow dollar आ चुका है अब सबसे पहले बात तो ये करते है कि yellow dollar आ तक क्यों है और किस region से आता है और हमें कैसे secure करना चाहिए ये वीडियो बरियात रिंसे समझज़ना क्योंकि हो सकते हैं अगर एक बार yellow dollar आ जाए तो आपको दोबारा से मेहनत भी स्टार्ट करनी पड़ सकती है पूरा सोलुशन मैं इस वीडियो में बताऊंगा बट उससे पहले अगर आपने हमारे चल को सस्क्राइब नहीं के सस्क्राइब कर ले जाना क्योंकि आपको पता है कि हम क्वालिटी वीडियो के साथ विश्वास भ ऑल जाता है ठीक है उस पोली से में लिख्खा है अगर आपके यूटूब चैनल पर येलोडोडोलार आ जाता है इसका मतलब है कि एक वीडियो पर आ जाता है इसका मतलब है कि monetization आपका जो है limited कर दिया गया यानि के आपके restrict कर दिया गया monetization को restrict कर दिया गया एक वीडियो के लिए अगर 10 वीडियो पाया तो इसका मतलब है 10 वीडियो पे restriction लगा दी YouTube ने कि आप 10 वीडियो से अब earning नहीं कर सकते कहने का मतलब है जितने भी वीडियो पे अगर आपका ये लो डोलर आ जाता है तो इसका मतलब है वह YouTube की नजर में यह है कि आपका चैनल advertisement friendly नहीं है आपको कोई भी income नहीं आ सकती और जो एड़टाइस लगाने वाले होते है वह आपके चैनल पर एड़टाइस लगाना नहीं चाते है एड़टाइस लगाने नहीं चाते है तो इस वज़े से YouTube इस policy को दिखाके कि एड़टाइजर friendly policy दिखाके आपके चैनल को वीडियो पर ये लो डोलर कर देता है तो अब यह हो किस इस रिजन से रहा है कई चैनल मैंने ऐसे देखे है जो फेस कैम नहीं होते जो आवाज भी नहीं होती है और उसमें ये लो डोलर आ मतलब उस वीडियो का कोई लोजिक नहीं है कई बार टाइटल को उट पठांग लिखने पे और डिस्क्रप्शन सहीर नहीं लिखने पे ये डिस्क्रप्शन में कुछ ऐसे वहियात कीवर्ड डालने पे उसके दुआरा भी ये लो डोलर आयाता है अगर वो कीवर्ड आप अ आपका वीडियो पे ये लो डोलर जाएगा या फिर ग्रीन डोलर जाएगा पर एक्शली में जब ये लो डोलर पूरे चैनल पे आ जाता है तो ये एड्शुट्रेविल्टी वाला जो ऑप्संस है ये काम नहीं करता इसको सैल्फ सर्टिफिकेशन भी बोलते है तो ये काम नहीं करता अब एक बात देता हूँ कि ये आता क्यों है फिर इसको सोलूशन भी आगे बताऊंगा इन दोनों चैनल पे जब मैंने देखा कि किस तरह का कंटेंट ये डाल रहे थे दोनों दोनों चैनल एक ही कंटेंट डाल रहे थे कैसे कि अपने पैरों की जो इनके जो पै लगाने चाहिए किस तरह मचे पैरने चाहिए गुछ इस तरह के इनके चैनल पर वीडियो ती जब इन्होंने एकःट डाली तो उस पे यह लो फिर दूसरी वीडियो डाली, फिर येलो डालार आगया, फिर feet के तीसरी वीडियो डाली, तो येलो डालार आगया, इन्होंने क्या किया? उसको monetize करने के लिए भेजा YouTube ने कहा एड़ेटराइजर फ्रेंडली नहीं है, हम इसको accept नहीं करते पर ये वीडियो डालती रही अब YouTube का कहना ये है अगर number of जो वीडियोज है और उस पे yellow dollar है और आप बार-बार इस policy को violate कर ले हो तो ऐसे में आपके पूरे channel पे हम monetization restriction लगा देते हैं जिसकी वज़े से पूरे channel पे yellow dollar हो जाता है तो कहने के मतलब है अगर आपको लगता है कि आपका title सही है description सही है सब कुछ सही है तभी आप review में बेज़े अगर आप review में जाके अगर review में जाने के बाद में वो accept हो जाता है तो अच्छी बात है अगर वो reject हो रहा है और दोबार आज उसी type की video डाल रहे हो बार-बार उसी type की video डाल रहे हो तो आपके channel पे पूरे के पूरे channel पे yellow dollar हो सकता है इस बात को खोज कर रहे हैं मेरे को 17 से 18 दिन लग गए है मैंने कम से कम 12 वीडियो अपनी pending में रग दी पर इन पे लगा रहा दिन रात ठीक है मैंने adsense भी change किया मैंने एक बार नहीं दो दो बार adsense change करके देखे different different state के change करके देखे ठीक है पर कुछ भी solution नहीं मिला है अब YouTube के कहना है कि इसके क्या solution है इसका solution यह है कि आप अपने चैनल पर सारे tags को check करें और अगर आपको लगता है कि किसी वीडियो में yellow dollar पहले आया था उन वीडियो को आप delete करें मतलब सही करे YouTube कभी नहीं बोलता delete करे advertisement friendly content बनाई है वो यह कहता है बस ठीक है तो मैं यहां पर आपनी तरप से effort के साथ यह बोल सकता हूं कि जितने भी आपके चैनल पे पहले से yellow dollar आया था और आपके पूरे के पूरे चैनल पे पूरे के पूरे चैनल पे yellow dollar है तो वो वीडियो आप delete कर दिए ठीक है अब नहीं स इस type की सारी की सारी वीडियो डिलीट कर दे डिलीट करने के बाद में कुछ दिनों तक वीडियो अपलोड कर रहे आठ से दस दिन तक हो सकता है कि आपका चैनल पे यह दिक्कत खतम हो जाए यूटूब नहीं यह कहा है और साथ में यह भी कहा है कि हो सकता है यह problem दूर ना ह उनसे fight करता था लड़ाई करता रहा पर उन्होंने कोई solution इसका नहीं दिया उन्होंने यह कहा है कि उनका कहने का मतलब यह है कि आप advertisement friendly content बनाईए और जब 10-15 वीडियो आप वीडियो डालते जाओगे सही tags लगाओगे सही description लगाओगे सही चीज करोगे तो आपके चैनल प या कि आप इस तरह की वीडियो नट डालिए इन वीडियो को delete कर दीजिए वैसे मेरा मन तो यह भी था कि इनके पूरे चैनल की वीडियो मैं delete कर दूं या करवा दूं पर actually मैं यह बात नहीं बोल सकता क्योंकि कल को अगर कुछ issue हो गया तो मेरे पर भी बोलेंगे कि इसरार बाई ने सारी वीडियो डिलीट करवा दी फिर भी solution नहीं मिला पर एक बात यह भी है कि अगर आप अपनी वीडियो को delete करते हो solution मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है तो इसी case में अगर आपके पूरे चैनल पर yellow dollar आ जाता है तो यहां पर दो बात है या तो आप risk ले लो या फिर आप जोना अपना नया चैनल बनाके उस पर महनत करना start कर दो अपने अपने सारी चैनल की वीडियो डिलीट कर दी और starting से आप महनत करते रहा हो तो हो सकता है आपकी yellow dollar की problem दूर हो जाए यह मैंने practical करके नहीं देखा क्योंकि मैं किसी की वीडियो डिलीट नहीं करता कल कुकूच हो जाए मेरे को दिक्कत आ सकती है इसलिए मैं यहां से आपको suggestion दे सकता हूं कि try कर सकते हो क्योंकि जब इनसान कहते हैं कि मरता मरता क्या नहीं करता ठीक है जब इनसान मर रहा होता है तो वो हर चीज़ सोचता है कि मैं किस तरह से बचू नहीं का मतलब है जब बना के उस पर काम करिए आपका यह कब solution होगा कोई नहीं पता यूटूब ने नहीं बताया मैंने जो effort लगाए 17-18 दिन तक उसमें किस तरह कोई भी exact solution नहीं निकला है बस हम try करके ही देख सकते हैं यह video मेरे को बनाना बहुत जूरू था कोई बहुत लोग कमेंट कर रहे थ पर मैंने अपने तरफ से काफी effort लगाया मैंने 10-12 वीडियो पनी pending में छोड़ी मेरे तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को आपको समझ आया होगा आप इसी गलती नहीं करोगे अगर गलती करोगे तो दिक्कत उठानी पड़ सकती है तो यहाँ पर मैं उम्म स्क्राइब करके जुन जाना मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक ले टाटा बाई बाई जैहिंद